हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और यहां पर CSIR की तरफ से यानी कि central electronic engineering research institute की तरफ से एक परमानेंट job update निकल के आ रहा है। ठीक है, ये जो जो अपडेट job update है ये ITI कैंडिडेट के लिए और साथ ही साथ जो DIPLOMA कैंडिडेट हैं उनके लिए निकल के आ रहा है। अभी देखिए कुछ दिन पहले IOCL में भी ITI और DIPLOMA दोनों के लिए ये परमानेंट job update निकल के आया था, तो उसका वीडियो मैंने बनाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो जाके आप उसको देख लीजिएगा। ठीक है, तो सारा कुछ इस वीडियो में इसको नोटिफिकेशन को मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि क्या क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, एज क्राइटेरिया क्या है, कब से फॉर्म इसके शुरू होंगे, कब तक का डेट है, कौन सी पोस्ट पर जो है वैकेंसी आई हुई है, कौन कौन सा ट्रेड या कौन कौन सी ब्रांच इसमें एलिजिबल है, सारा कुछ मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चाहिए चलते हैं इसके जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो देखिए ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन और यहाँ पे आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर एक बटे दो हज़ार बाईस है। ठीक है, और जो ऑनलाइन Application फॉर्म शुरू हो रहा है वो 28 जनवरी से शुरू हो रहा है। कब तक चलेगा? 1 मार्च 2022 तक ये चलने वाला है। ठीक है, अब advertisement for the post of technic technical and support staff के लिए वैकेंसी निकल के आया हुआ है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि जो कौन-कौन सा पोस्ट है निकल के आया हुआ है। तो पहला देखिए टेक्नीशियन वन का पोस्ट है और दूसरा है टेक्निकल असिस्टेंट का पोस्ट। टेक्नीशियन का जो पोस्ट है वो ITI वालों के लिए है, सभी लोग इससे परिचित होंगे। और जो टेक्निकल असिस्टेंट का पोस्ट है ये DIPLOMA वालों के लिए है। यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट देख सकते हैं। टेक्नीशियन का जो टोटल पोस्ट है वो है 24 और यहाँ पे जो टेक्निकल असिस्टेंट का टोटल टोटल पोस्ट है वो है टोटल 11। अब काफ़ी जो ज़्यादा लोगों को लग रहा होगा कि भैया काफ़ी कम वैकेंसी है, तो जी बिल्कुल, जो परमानेंट job update आती हैं वो ऐसे ही आती हैं। यहाँ पर आपको हज़ारों की संख्या में वैकेंसी देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि वो अप्रेंटिस के फॉर्म में वैकेंसी जब निकलती हैं तो वो ज़्यादा वैकेंसी होती है। यहाँ पे पे लेवल देखिए काफ़ी ज़्यादा आपको होने वाला है। ITI वालों के लिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ और टेक्निकल असिस्टेंट के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ। अप्रॉक्सीमेटली जब आप ज्वाइन करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, लगभग लगभग अट्ठाईस हज़ार रुपये ITI वालों को और टेक्निकल असिस्टेंट वालों को लगभग लगभग अड़तालीस हज़ार रुपये यहाँ पर मिलेगा। अब एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट का आपका अट्ठाईस साल रखा गया है दोनों के लिए। हालांकि इसके ऊपर एस सी एस टी वालों को पाँच साल का रिलैक्सेशन और ओ बी सी वालों को तीन साल का रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, तो जनरल वालों के लिए अट्ठाईस साल, बाकी आपका जो रिलैक्सेशन ये है ओबीसी को और एस सी एस टी को यहाँ पर मिलने वाला है। अब देखिए यहाँ पर पहली पोस्ट की बात करें टेक्नीशियन की, तो यहाँ पे आर ए सी मैकेनिक का एक पोस्ट निकल के आ रहा है। अब इसके लिए देखिए क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, यानी कि टेंथ आपका पास होना चाहिए, जिसमें आपका साइंस होना मस्ट है। यानी कि टेंथ अगर आपने पास आउट किया है तो उसमें आपका साइंस एक सब्जेक्ट के रूप में होना चाहिए और जो आपके fifty five percent marks minimum आपके होने चाहिए। और साथ ही साथ and ITI certificate or national या state trade certificate in refrigeration and air conditioning, यानी कि आपके पास ITI का सर्टिफिकेट चाहे नेशनल हो चाहे स्टेट का हो, यानी कि एनसीवीटी वाले भी अप्लाई कर पाएंगे, एससीवीटी वाले भी अप्लाई कर पाएंगे, तो यहाँ पे आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। इसके साथ क्या हो अगर, ठीक है, ये देखिए और यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी कि आपके पास टेंथ प्लस ITI हो, या टेंथ प्लस आपने दो साल का अप्रेंटिस कर रखा हो, या आपने टेंथ प्लस तीन साल का अप्रेंटिसशिप कर रखा हो, या तीन साल का एक्सपीरियंस हो, तो भी आप इसमें एलिजिबल हैं, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं, आप देख लीजिएगा, एक बार मैं पढ़ देता हूँ कि SSC tenth standard with science fifty five percent marks and two year full time experience is an apprentice training, ठीक है, दो साल का एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे। इसी तरीके से यहाँ पे देखिए तीसरा कंडीशन क्या है, ये और करके लिखा हुआ है, इस चीज़ को आप समझ लीजिएगा, नहीं तो आप लोग वीडियो को समझते नहीं, नीचे कमेंट करने लगते हैं। तो अगर आपके पास टेंथ या ITI है तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे बिना किसी एक्सपीरियंस के, लेकिन अगर आपके पास ITI नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, टेंथ प्लस आपका आपके पास दो ईयर का एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ अगर आपके पास टेंथ के बाद थ्री ईयर का वर्क वर्क एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर पहले पॉइंट में लिखा है कि टेंथ के बाद अगर आपके पास ITI है तो फ्रेशर कैंडिडेट भी यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। इस चीज़ को मैं क्लियर कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये तीन कंडीशन है, अगर आपके पास ये है तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे, अगर आपके पास ये है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, और अगर ये है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए सेम यही जो क्वालिफिकेशन है सब में मांगी गई है। तो टेक्नीशियन इलेक्ट्रीशियन का देखिए यहाँ पे चार पोस्ट है, अनरिजर्व का टू है, एससी का टू है। यहाँ पे आपके पास टेंथ प्लस ITI होना चाहिए, और नीचे वही दो चीज़ें हैं, अगर आपके पास टेंथ के पास दो ईयर का, टेंथ के बाद दो ईयर का अप्रेंटिस भी कर रखा है तो भी अप्लाई कर पाएंगे, और टेंथ के बाद तीन ईयर का एक्सपीरियंस है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई यहाँ दिक्कत वाली बात नहीं है। टेक्नीशियन प्लम्बर का एक पोस्ट है, सेम यहाँ पे क्वालिफिकेशन मांगी गई है। इसी तरीके से टेक्नीशियन मैसन बिल्डिंग का एक पोस्ट है, यहाँ पे भी सेम क्वालिफिकेशन मांगी गई है। इसके बाद टूल एंड डाई मेकर का एक पोस्ट है, यहाँ पे भी सेम क्वालिफिकेशन है, टेंथ प्लस ITI आपके पास होना चाहिए। इसी तरीके से टर्नर का दो पोस्ट है, टेंथ प्लस ITI आपके पास होना चाहिए। इसके बाद आपके देखें फिटर का यहाँ पे तीन पोस्ट है, यहाँ पर भी आपके पास टेंथ प्लस ITI होना चाहिए। अगला देखिए क्या है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट चार है, टेंथ प्लस ITI यहाँ पे कंडीशन मांगी गई है। कोपा का देखिए नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे चार है, टेंथ प्लस ITI आपके पास होना चाहिए। इसी तरीके से टेक्नीशियन केमिकल प्लांट के यहाँ पे तीन पोस्ट है, टेंथ प्लस ITI आपके पास होना चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं टेक्निकल असिस्टेंट की, यानी कि ये पोस्ट किसके लिए है टेक्निकल असिस्टेंट की, DIPLOMA वालों के लिए। तो देखिए टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल का यहाँ नंबर ऑफ पोस्ट कितना है, दो है। इसमें आपके पास क्या होना चाहिए, three year full time diploma होना चाहिए विथ सिक्सटी परसेंट मार्क्स, और यहाँ पर आपसे एक्सपीरियंस मांग लिया गया है, and experience of two years in electrical engineering and technology. यानी कि जो टेक्निकल असिस्टेंट के छात्र हैं, जो यानी कि जो DIPLOMA वाले छात्र हैं, उनके पास three year full time diploma का साथ सिक्सटी परसेंट के साथ साथ एक्सपीरियंस भी दो साल का होना चाहिए। या फिर आपने क्या किया हो, दो साल का अगर DIPLOMA किया हो लेटरल एंट्री के थ्रू तो भी आप एलिजिबल हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लड़के ट्वेल्थ के बाद डायरेक्ट सेकेंड ईयर में एडमिशन लेते हैं तो कहीं कहीं पर वो एलिजिबल नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पे इन्होंने लिख दिया कि टू ईयर का अगर लेटरल एंट्री वाला आपने DIPLOMA किया है तो भी आप एलिजिबल हैं और साथ ही साथ दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए आपकी फील्ड में। इसी तरीके से बात करें मैकेनिकल की, तो यहाँ पे दो पोस्ट है। यहाँ पे भी आपके पास तीन साल का DIPLOMA सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ और दो ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। इसी तरीके से टेक्निकल असिस्टेंट सिविल का सेम क्वालिफिकेशन है, DIPLOMA plus two year experience. इसी तरीके से टेक्निकल असिस्टेंट कंप्यूटर आईटी का आपके पास DIPLOMA होना चाहिए और टू ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। तो अब हम लोग बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की। तो सिलेक्शन प्रोसीजर आप देखेंगे कि द कैंडिडेट, ये देखिए टेक्नीशियन पोस्ट के लिए है, the candidate as recommended by the screening committee will be invited for trade test. Those who qualify in the trade test will be invited for competitive written examination. यानी कि सिंपल सा मैटर आप समझिए कि सबसे पहले इन्होंने क्या बोला है कि जिन लोगों को सिलेक्ट किया जाएगा सबसे पहले उनका क्या होगा, ट्रेड टेस्ट होगा, ठीक है, उसके बाद रिटन एग्जाम होगा। The final merit list will be prepared on the basis of performance of candidate in competitive written examination. यानी कि सिंपल समझिए, सबसे पहले आपका क्या होगा, सबसे पहले आपका होगा ट्रेड टेस्ट, उसको जो क्वालिफाई करेगा उसको रिटन एग्जाम में बैठने का मौका मिलेगा, ठीक है। तो इसी तरीके से ये जो देखिए पेपर का इन्होंने शेड्यूल दिया है, तीन पेपर होगा। अब जो लोग रिटन एग्जाम के लिए क्वालिफाई होंगे उनका तीन पेपर होगा, पेपर वन टू एंड थ्री, ठीक है। तो ये सभी आप देख लीजिएगा। यहाँ पर जो पेपर का सारा कुछ यहाँ पे डिस्कस किया गया है, वन फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे, ढाई घंटे का समय है, कौन-कौन से सब्जेक्ट होंगे, कितने मार्क्स के पेपर होंगे, ये सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस किया गया है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप देख लीजिएगा। अभी आप फॉर्म भरिए, इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है, एग्जाम पैटर्न है, वो मैं पूरा नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। टेक्निकल असिस्टेंट का भी देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पे आप इसको देख लीजिएगा। अब हम लोग बात करते हैं कि आपको अप्लाई कैसे करना है। तो इसकी जो official website है उस पर आपको आ जाना है और आपको यहाँ पर अप्लाई कर देना है। सौ रुपये आपका फ़ीस लगने वाला है जनरल ओबीसी वालों का, बाकी S C S T P W D candidate का किसी भी तरह का Application फ़ीस यहाँ पर नहीं लगने वाला है, ठीक है। आप अगर एक से ज़्यादा पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे बहुत से लोगों ने ITI भी किया होता है, DIPLOMA भी किया होता है, तो वो लोग कर सकते हैं। हर Application के लिए आपको सौ रुपये जो है फ़ीस देनी होगी, ठीक है। और आपके पास उस Application को फिल करने के लिए एलिजिबिलिटी जो है होना चाहिए, तो दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। जिन लोगों ने ITI DIPLOMA दोनों किया, ITI में भी अप्लाई कर पाएंगे और DIPLOMA में भी अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो एक मार्च तक इसकी लास्ट डेट है। यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वही नॉर्मल जो सभी जगह लगते हैं वो सब आपको अपलोड वगैरह करने होंगे वेबसाइट पर, तो आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो official website का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाके आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं और अगर आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई भी कर सकते हैं। साथ ही साथ ये नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप में और भी बहुत सी चीज़ें जो इनिशिएटिव हैं, नोट्स वगैरह मिलते रहते हैं, तो आपने टेलीग्राम ग्रुप हमारा नहीं ज्वाइन किया तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। मिलने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जॉब update के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।